नमस्कार विद्यार्थियों, आशा करता हूँ कि आप सभी तंदुरुस्त होंगे और आज का अध्याय पढ़ने के लिए उत्साहित होंगे। आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात विज्ञान का अध्याय सत्रह, वन हमारी जीवन रेखा। अध्याय को प्रारंभ करने से पहले मैं कुछ प्रश्न आपसे पूछूँगा, आप उनके उत्तर देने की कोशिश कीजिए। बच्चों, आप अपने घर में लकड़ी से बनी किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं? सही जवाब, हम घर में मेज़, हमारे घर के दरवाजे, कुर्सियाँ, पलंग इत्यादि सभी लकड़ी के बने होते हैं। बच्चों, क्या लकड़ी के बने इन पदार्थों के अलावा, इन चीज़ों के अलावा हम और किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं कर सकते? तो आप कहेंगे हाँ, लकड़ी के अलावा भी हम और चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर हम लकड़ी का अत्यधिक प्रयोग करते हैं और लकड़ी को प्राप्त करने के लिए वनों की कटाई की जाती है। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि वन हमारे लिए कितने उपयोगी हैं? यदि वन ख़त्म हो गए तो हमारे जीवन का आधार ही समाप्त हो जाएगा। बच्चों, एक प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या आप जानते हैं कि वनों को हरे फेफड़े क्यों कहा जाता है? तो बच्चों, आज के अध्याय में हम वनों के बारे में जानना चाहेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि वन हमारी जीवन रेखा किस प्रकार से हैं। बच्चों, वनों के बारे में जानने के लिए क्यों ना आज हम वनों का भ्रमण कर लें। वन में भ्रमण के लिए आप अपने साथ चाकू, हैंड लेंस, छड़ी और नोटबुक इत्यादि ले लें। तो चलो बच्चों, आज हम चलते हैं वन के अंदर। अब हम सबसे पहले वन में किसी ऊँचे स्थान पर जाएँगे जहाँ से सभी वन का व्यापक दृश्य देख सकें। चलो वहाँ चलते हैं। अरे वाह, क्या आप देख पा रहे हैं कि हमें दूर दूर तक कहीं भी ज़मीन नहीं दिखाई दे रही। विभिन्न वृक्षों के शिखरों ने भूमि का आवरण हरा बना दिया है, यद्यपि आवरण समान रूप से हरा नहीं है। बच्चों, आप यह भी अनुभव कर पा रहे होंगे कि यहाँ का वातावरण कितना शांत है और यहाँ ठंडी हवा मंद गति से बह रही है। इससे काफ़ी तरोताज़ा और प्रसन्नता का अनुभव होता है। चलो बच्चों, अब हम नीचे की ओर चलते हैं। अरे यह क्या, आप पक्षियों की चहचहाट और वृक्षों की ऊंची ऊंची शाखाओं की ओर से कुछ विशिष्ट ध्वनियों का शोर सुन पा रहे हैं। बच्चों, यह क्या हो रहा है?
आपके लिए यह घटना सामान्य नहीं होगी, पर यहाँ यह घटना सामान्य है। हमारी उपस्थिति के कारण कुछ बंदर वृक्षों पर और ऊँची शाखाओं पर चढ़ गए हैं, जिससे वहाँ विश्राम कर रहे पक्षी अशांत हो गए हैं। जंतु अक्सर अन्य जंतुओं को सचेत करने के लिए विशिष्ट प्रकार की ध्वनि करके चेतावनी देते हैं। वन में अनेकों प्रकार के जीव रहते हैं, जैसे शूकर, जिसे हम सुअर भी कहते हैं, जंगली सुअर, गौर यानी कि बाइसन, गीदड़, सेही, हाथी, बाघ आदि। ये जंतु सघन वन में रहते हैं, इसलिए हमें वन के अधिक सघन क्षेत्रों में नहीं जाना चाहिए। अनेक जंतु और पादप इन्हीं वनों में अपना आश्रय लेते हैं और यह उनके लिए उनका रहने का स्थान है। वनों में अनेक प्रकार के वृक्ष, झाड़ियाँ, शाख और घास पाई जाती है। वृक्षों पर विभिन्न प्रकार की विसर्पी लताएँ और आरोही लताएँ भी लिपटी हुई आप देख पा रहे हैं। अब आप पूछेंगे कि यहाँ पर इतना अंधकार क्यों है? वृक्षों की घनी पत्तियों के आवरण के कारण सूर्य मुश्किल से ही कहीं दिखाई दे पाता है, जिससे वन के अंदर अंधकार रहता है। अब प्रश्न यह उठता है कि ये वन आए कहाँ से? इतने वृक्षों को किसने लगाया? तो बच्चों, आपको बता दूँ कि प्रकृति में वृक्ष पर्याप्त मात्रा में बीज उत्पन्न करते हैं। वन की भूमि उनके अंकुरण और नवोद्भिद और पौधे में विकसित होने के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ प्रदान करती है। इनमें से कुछ वृक्ष के रूप में वृद्धि कर जाते हैं। वृक्ष का शाखीय भाग तने से ऊपर उठ जाता है, जो शिखर कहलाता है। आप देखो और नोट करो कि वन में ऊँचे वृक्षों की शाखाएँ किस प्रकार कम ऊंचाई के वृक्षों के ऊपर छत की तरह दिखाई दे रही हैं। यह वितान यानी कि कैनोपी कहलाता है। आप सभी कुछ वृक्षों के शिखर के चित्र भी अपनी कॉपी पर बनाइए। वृक्षों के शिखर की आकृति और आमाप यानी कि साइज में परस्पर भिन्नता होती है। इसी कारण किसी वन में विभिन्न ऊंचाइयों पर क्षैतिज परतें बनी होती हैं। इन्हें अधोतल कहते हैं। विशाल और ऊँचे वृक्ष शीर्ष परत बनाते हैं, जिनके नीचे झाड़ियाँ और ऊँची घास की परतें होती हैं। सबसे नीचे की परत शाख बनाती है। अब आप सोच रहे होंगे, क्या सभी वनों में समान प्रकार के वृक्ष होते हैं? तो बच्चों, ऐसा नहीं है। विभिन्न जलवायुवीय परिस्थितियों के कारण वृक्षों और अन्य प्रकार के पादपों की किस्मों में भिन्नताएँ पाई जाती हैं। इसी प्रकार जंतुओं के प्रकार भी विभिन्न वनों में भिन्न-भिन्न होते हैं।
बच्चों, आपने स्वपोषियों, परपोषियों और मृतपोषियों के बारे में पहले ही पढ़ लिया है। आपने पढ़ा होगा कि हरे पादप किस प्रकार भोजन का निर्माण करते हैं। सभी जंतु चाहे वे शाकभक्षी हों या मांसभक्षी हों, अंततः भोजन के लिए पादपों पर ही निर्भर करते हैं। जो जीव पादपों का भोजन करते हैं उन्हें अक्सर अन्य जंतु द्वारा भोजन के रूप में ले लिया जाता है और इस प्रकार यह क्रम चलता रहता है। उदाहरण के लिए घास को कीटों द्वारा खाया जाता है, जिन्हें मेंढक खा लेते हैं, मेंढक को सर्प खा लेते हैं और सर्पों को मयूर यानी कि मोर खा लेते हैं। इसे खाद्य श्रृंखला कहा जाता है, जिसमें आप देख पा रहे हैं सबसे पहले घास, उसके बाद कीट, फिर मेंढक, फिर सर्प, फिर मोर। मोर के स्थान पर आप गरुड़ को भी ले सकते हैं। वन में अनेक प्रकार की खाद्य श्रृंखलाएँ पाई जाती हैं। सभी खाद्य श्रृंखलाएँ परस्पर संबंधित होती हैं। यदि किसी एक खाद्य श्रृंखला में विघ्न पड़ता है तो अन्य श्रृंखलाएँ भी प्रभावित होती हैं। वन का प्रत्येक भाग अन्य भागों पर निर्भर करता है। यदि हम किसी वन के किसी घटक जैसे कि वृक्ष को अलग कर दें तो अन्य सभी घटक प्रभावित हो जाएँगे। यानी कि मान लीजिए कि वन में पेड़ ही नहीं है और शाख नहीं है, ना ही कोई हरे पौधे, तो फिर हरे पौधों को खाने वाले जीव किस प्रकार जीवित रहेंगे? और यदि वे जीवित नहीं रहेंगे तो उन्हें खाने वाले मांसाहारी जीव कैसे जीवित रहेंगे? तो इस प्रकार वन में अनेक खाद्य श्रृंखलाएँ चलती हैं और वे एक दूसरे पर निर्भर करती हैं। वन की भूमि की सतह को पत्तियों ने ढक रखा है। आप इन पत्तियों को उठाकर देखिए। अब हम इन्हें हैंड लेंस की सहायता से देखेंगे। क्या आप यहाँ पर क्षयमान पत्तियों पर नन्हे मशरूम देख पा रहे हैं? इसी के साथ हम नन्हे कीटों, मिलीपीडों यानी कि सहस्त्रपादों और चींटों या भृंगों की सेना उन पत्तियों पर देख सकते हैं। आसानी से देखे जा सकने वाले इन जीवों के अतिरिक्त यहाँ अनेक जीव और सूक्ष्म जीव ऐसे भी हैं जो मृदा के भीतर रहते हैं। मशरूम और अन्य सूक्ष्म जीव मृत पादपों और जंतु ऊतकों को खाते हैं और उन्हें गहरे रंग के पदार्थ में परिवर्तित कर देते हैं, जिसे ह्यूमस कहते हैं। बच्चों, ह्यूमस मृदा के लिए अति उपयोगी हैं। वह मृदा की उपजाऊ शक्ति को बढ़ाते हैं।
पादपों और जंतुओं के मृत शरीर को ह्यूमस में परिवर्तित करने वाले सूक्ष्म जीव अपघटक कहलाते हैं। इस प्रकार के सूक्ष्म जीव वन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आओ हम मृत पत्तियों को हटाते हैं। अब आप भूमि पर ह्यूमस की परत को देख सकते हैं। ह्यूमस की उपस्थिति यह सुनिश्चित करती है कि मृत पादपों और जंतुओं के पोषक तत्व मृदा में निर्मुक्त होते रहते हैं। वहाँ से ये पोषक तत्व पुनः सजीव पादपों के मूलों द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। अब आप जानना चाहोगे कि जब वन में कोई जंतु मर जाता है तो उसका क्या होता है? मृत जंतु गिद्धों, कौवों, गीदड़ों और कीटों का भोजन बन जाते हैं। इस प्रकार पोषक तत्व का चक्र चलता रहता है, जिससे आप यह जान पाए होंगे कि वन में कुछ भी व्यर्थ नहीं होता। बच्चों, मैंने आपसे एक प्रश्न पूछा था कि वनों को हरे फेफड़े क्यों कहा जाता है? तो बच्चों, वनों में पादप प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम द्वारा ऑक्सीजन निर्मुक्त करते हैं। इस प्रकार पादप जंतुओं के श्वसन के लिए ऑक्सीजन उपलब्ध कराने में सहायक होते हैं। वे वायुमंडल में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन बनाए रखते हैं। इसीलिए वनों को हम हरे फेफड़े कहते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से हमारे फेफड़े ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, उसी प्रकार ये हरे वन भी ऑक्सीजन छोड़ते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, तो इन्हें हरे फेफड़े कहा जाता है। यदि ये हरे फेफड़े नहीं होंगे तो हमारे फेफड़े भी किसी काम के नहीं होंगे। बच्चों, अब हमें वापस चलना चाहिए, लेकिन यह क्या, आसमान में बादल छा रहे हैं। वृक्ष अपने मूलों से जल को अवशोषित करते हैं और वाष्प उत्सर्जन द्वारा जलवाष्प निर्मुक्त करते हैं। इससे जल चक्र चलता रहता है। यदि वृक्षों की कमी होगी तो जल चक्र भी प्रभावित हो गया। वन केवल पादपों और जंतुओं का आवास ही नहीं है, वन क्षेत्र में अनेक मानव समुदाय भी रहते हैं।
प्रकार पोषक।
इनमें से कुछ विभिन्न जनजातियों के हो सकते हैं। ये लोग अपनी अधिकतर आवश्यकताओं के लिए वनों पर निर्भर करते हैं। वन उन्हें भोजन, आश्रय, जल और औषधियाँ प्रदान करता है। वन क्षेत्र में रहने वाले ये लोग वहाँ के अनेक औषधीय पादपों के बारे में जानते भी हैं। वह देखो, हिरणों का एक झुंड कुछ दूरी पर झरने को पार कर रहा है। अरे यह क्या, सभी हिरण झाड़ियों में गायब हो गए। सघन झाड़ियाँ और ऊँची घास जंतुओं को भोजन और आश्रय प्रदान करती हैं। ये उन्हें वन में रहने वाले मांसभक्षी जीवों से भी सुरक्षा प्रदान करती हैं।
ध्यान से अपने नीचे की ज़मीन को देखिए। आप देख सकते हैं कि कुछ जंतुओं की लीद यहाँ पड़ी है। क्या आप जानते हैं कि वन अधिकारी वन में कुछ जंतुओं की उपस्थिति की जानकारी उनकी लीद और पद चिन्हों द्वारा पता करते हैं? आप लीद की एक और बड़ी शयमान ढेरी को भी देख सकते हैं। क्या आप देख पा रहे हैं कि उस ढेर पर अनेक भृंग और कैटरपिलर यानी कि लार्वा पनप रहे हैं तथा अनेक नवोद्भिद यानी कि नन्हे नन्हे अंकुरित पौधे देख पा रहे होंगे। ये नवोद्भिद कुछ शाखों और झाड़ियों के हैं। जंतु भी कुछ पादपों के बीजों को प्रकीर्णित करते हैं। इस प्रकार जंतु वनों में पादपों को वृद्धि करने और उनके पुनर्जनन में सहायक होते हैं। जंतुओं के क्षयमान गोबर नवोद्भिदों को उगने में सहायता करते हैं और उन्हें पोषक तत्व भी प्रदान करते हैं। पादपों की अधिक किस्मों को आश्रय देकर वन शाकाहारी जंतुओं को भोजन और आवास के लिए अधिक अवसर प्रदान करते हैं। शाकाहारियों की अधिक संख्या का अर्थ है विभिन्न प्रकार के मांसभक्षियों के लिए भोजन की अधिक उपलब्धता। जंतुओं की विविध किस्में वन के पुनर्जनन और वृद्धि में सहायक होती हैं। इसी प्रकार से अपघटक वन में उगने वाले पादपों के लिए पोषक तत्वों की आपूर्ति को बनाए रखने में सहायक होते हैं। इस प्रकार से हम जान गए हैं कि वन एक गतिज सजीव इकाई है, जो जीवन और जीवन क्षमता में भरपूर है। बच्चों, अब दोपहर हो चुकी है, अब हमें वापस चलना चाहिए। अरे यह क्या, वर्षा प्रारंभ होने लगी है। अब हम कुछ देर के लिए यहीं पर रुक जाते हैं। वर्षा की बूंदें वन भूमि पर सीधे नहीं पड़ रही हैं। वन वितान की सबसे ऊपरी परत वर्षा की बूंदों को विच्छिन्न कर रही है और छोटी छोटी फुहार में परिवर्तित कर रही है। अधिकांश जल वृक्षों की शाखाओं, पत्तियों तथा तनों से होता हुए नीचे की झाड़ियों और शाखों पर धीमे धीमे गिर रहा है। आप देख सकते हैं कि अब कई स्थानों पर भूमि जो है थोड़ी थोड़ी गीली होने लगी है, परंतु अभी भी कई स्थानों पर भूमि सूखी है। वन भूमि की सतह पर गिरी मृत पत्तियों की परत अब धीरे धीरे कुछ गीली होने लगी है, लेकिन वन में कहीं भी जल का जमाव होते हुए नहीं दिखाई दे रहा। यदि इतनी तेज वर्षा शहर में हुई होती तो नाले और सड़कें पानी से भर गए होते। वन वर्षा जल के प्राकृतिक अवशोषक का कार्य करते हैं और उसे अवस्रावित यानी कि भूमि में रिसने देते हैं।
यह वर्ष भर भौम स्तर यानी कि भौम जल स्तर को बनाए रखने में सहायक होते हैं। वन न सिर्फ बाढ़ों को नियंत्रित करते हैं, बल्कि नदियों में जल के प्रवाह को बनाए रखने में भी सहायक होते हैं, जिससे हमें जल की सतत आपूर्ति मिलती रहती है। इसके विपरीत यदि वृक्ष ना हो तो वर्षा जल सीधे भूतल पर गिरकर आसपास के क्षेत्रों को भर सकता है। तेज वर्षा मृदा की ऊपरी उपजाऊ परत को भी क्षति पहुंचा सकती है। वृक्षों तथा अन्य पौधों के मूल यानी कि जड़ें सामान्यतः मृदे, मृदा को एक साथ बांधे रखती हैं, लेकिन उनकी अनुपस्थिति में मृदा वर्षा जल के साथ बह जाती है, अर्थात उसका अपरदन हो जाता है। बच्चों, हमारे लिए वन कितने उपयोगी हैं, परंतु वृक्षों की अंधाधुंध कटाई होने के कारण वन लुप्त होने की कगार पर हैं, यानी कि वन निरंतर कम होते जा रहे हैं और उसमें रहने वाले जंतु भी लुप्त होने की कगार पर हैं। हम यह जानते हैं कि हम वनों पर निर्भर करते हैं, फिर भी हम वनों का संरक्षण नहीं कर रहे हैं। हमें वनों का संरक्षण करना चाहिए और वनों को बचाने के लिए अपने प्रयास करने चाहिए और हो सके तो अधिक से अधिक वृक्ष भी लगाने चाहिए। बच्चों, अब आप अपनी कॉपी में वनों के महत्व के बारे में सारांश पूर्वक लिखें। बच्चों, वन से भ्रमण के बाद वापिस आने के बाद आज हम जान लेते हैं कि हमने क्या-क्या सीखा। हमने सीखा कि वनों से हमें अनेक प्रकार के उत्पाद मिलते हैं। वन विभिन्न पादपों, जंतुओं और सूक्ष्म जीवों से मिलकर बना एक तंत्र है। वनों की सबसे ऊपरी परत वृक्ष शिखर बनाते हैं, जिसके नीचे झाड़ियों द्वारा बनी परत होती है। शाख वनस्पतियां सबसे नीचे की परत बनाती हैं। वनों की विभिन्न परतें जंतुओं, पक्षियों और कीटों को भोजन और आश्रय प्रदान करती हैं। वन वृद्धि करते हैं, परिवर्तित होते हैं तथा उनका पुनर्जनन होता है। वन मृदा अपरदन से बचाते हैं। वन्य क्षेत्रों के आसपास और उनमें वास करने वाले समुदायों को वन उनके जीवन के लिए आवश्यक सभी सामग्रियां उपलब्ध कराते हैं। वन जलवायु, जलचक्र और वायु की गुणवत्ता को नियमित करते हैं। वन हमारी पृथ्वी के हरे फेफड़े हैं। इसके बाद मैं आपसे कुछ प्रश्न करूंगा। आशा करता हूं कि आपको उनके उत्तर आते होंगे। कुछ रिक्त स्थान। वनों से प्राप्त होने वाले तीन उत्पादों के नाम बताइए।
सही उत्तर है गोंद, लकड़ी, औषधियाँ और और भी उत्पाद जो हैं हमें वनों से मिलते हैं, आप वह भी लिख सकते हैं। वन यह लाने में सहायक होते हैं। तो इसका सही उत्तर है वन वर्षा लाने में सहायक होते हैं। वन वायुमंडल में इनके और इनके संतुलन को बना के रखते हैं। तो सही जवाब है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। वनों को पृथ्वी का यह कहा जाता है, फेफड़े कहा जाता है। दिखाए गए चित्र में नामांकित कीजिए शिखर और अधोतल। तो सही है, ऊपर जो आएगा शिखर, नीचे आएगा अधोतल। इसी के साथ हमारा अध्याय यहाँ समाप्त होता है। बच्चों, अब आप अपनी पाठ्य पुस्तक में से इस अध्याय को फिर से पढ़िए और वहाँ दिए गए अभ्यास के प्रश्नों को हल करने की कोशिश कीजिए। बच्चों, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। धन्यवाद।